आलसी कवे की कहानी एक था कवा और एक थी चडिया एक पेड़ पर कवा और एक पेड़ पर चडिया तोनों आमने सामने रहते थे हर दिन एक दूसरे को सलाम नमस्ते कहते थे चडिया थी बहुत होशियार और कवा आलसी और बेवकूफ एक दिन आकाश में काले बादल जागए चडिया बोली अगर बादल भरसने लगे तो हर दिन मुझे खाना गिन गिन कर खाना पड़ीगा चडिया घबरा गई और कवे के पास चल पड़ी चडिया कवे से बोली चलो भाई तुम और में खाना ले आएंगे थोड़ा थोड़ा हर दिन खाएंगे आथा तुम्हारा आथा मेरा चडिया को सुनकर कवे का मन तोतला सा गया और कवा बोला का का तुम चलो आता में दाजी रोटी खाता में थेंडा पानी पीता में का का कवे को सुनकर चिडिया समझ गई कि कवा आएगा नहीं चिडिया खुद घूम घूम कर अपना खाना ले आए फिर आकर कवे भाई से बोली कवे भाई अपना खाना लालो बादल बरसने वाले हैं का का तुम चलो आता में ताजी रोटी खाता में थेंडा पानी पीता में का का फिर शुरू हुई बारिश दो दिन और दो रातों तक भूख से कवा हुआ बेहाल बारिश में खानी की तलाश में मिलाना कुछ कवा चडिया के पास गया और पुछा चडिया रानी चडिया रानी फोग लगी है मुझे थोड़ा खाना दे दो चडिया मीठे बोल में बोली ची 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 ताजी रोटी खाती में थेंडा पानी पीती में ची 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 इस कहानी की नैतिक है आलस यसे लुकसान ही होता है